हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है मुकेश और आप देख रहे हैं मेरा चैनल mukkuverma। आज मैं आपको Amazon Pay I C I credit card के बारे में अप्लाई करके दिखाऊंगा और मेरे साथ क्या क्या हुआ और ये मेरा जो के वाई सी है वो कैसे हुई, तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो अप्लाई करके भी दिखाने वाला हूँ कि कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं। इससे पहले मैंने अप्लाई किया था तो वो मेरा रिजेक्ट हो गया, के वाई सी वाले सेक्शन पे भी नहीं पहुँचा। अभी मेरी सिविल जो करंट में सात सौ चौवन सिविल है, तो मैंने अप्लाई किया था, मैंने आधार पैन से अप्लाई किया और अप्लाई हो चुका है। के वाई सी के लिए शेड्यूल किया था छः मई का, लेकिन वो कोविड की वजह से के वाई सी नहीं हो पाई थी, तो वो हुई है सत्ताईस तारीख में के वाई सी डन हुई है, असाइन कर ली गई है, आगे प्रोसेस किया जा रहा है, अभी प्रोसेसिंग में है। और मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ अप्लाई करके, और वीडियो को पूरा देखिए ज़रूर, लास्ट तक देखिए। और मैं लास्ट में आपको टिप बताने वाला हूँ कि आप इस कार्ड को ईजिली कैसे ले सकते हैं। कोई भी सैलरी स्लिप, कोई भी I T R आपको नहीं देना है, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। सबसे पहले मैं आपको इस वीडियो में अप्लाई करके दिखाऊंगा मैंने क्या क्या डिटेल्स फिल की, फिर इसके बाद के वाई सी क्या क्या मतलब डॉक्यूमेंट्स मांगे गए, तो वो मैं बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं।
तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये मैंने जो है लिंक पे क्लिक करके यहाँ पे आ गया हूँ। तो सबसे पहले आपको फर्स्ट नेम और मिडिल नेम और लास्ट नेम आपको जो है वो फिलअप करना होगा। जो आपके पैन कार्ड या आधार कार्ड पे दिया है सेम वही करिए आप, कोई भी डिफरेंट नहीं होना चाहिए, वही आप डालेंगे। फिर इसके बाद आपका जो पिन कोड है वो आप डालिएगा। पिन कोड डालेंगे तो आपकी जो है वो एरिया का आ जाएगा। जैसे हम मेरी बरेली सिटी है वो आ चुकी है, उत्तर प्रदेश। फिर इसके बाद आपको पैन कार्ड डालना होगा, पैन कार्ड नंबर सही सही फिलअप कीजिए। फिर इसके बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ जो पैन कार्ड में लिखी हुई है वो डालिएगा आप। इसमें दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, मेरा आधार कार्ड से ओ टी पी नहीं मांगा था क्योंकि मैं इससे पहले अप्लाई कर चुका था, तो वो उस समय मांगा था, लेकिन इस बार नहीं, ऐसा कुछ नहीं मांगा गया है, ये मैं आपको बता देता हूँ। फिर इसके बाद आप पैन कार्ड के बाद आपको डी ओ बी, फिर ईमेल I D डालनी है। एक कोई जहाँ पे आप जॉब करते थे या करते हैं तो वो डाल दीजिए, कोई वेरिफिकेशन नहीं होगा फ़िलहाल, मैं करता नहीं हूँ, लेकिन फिर भी मैं जो है वो यहाँ पे डाल देता हूँ। फिर अपना जेंडर सिलेक्ट कीजिए, फिर कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए और एक बार डिटेल्स को अच्छे से चेक कर लीजिए ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। फिर यहाँ पे सेकंड स्टेप आ रहा है, current residential address, office address, salaried या सेल्फ एम्प्लॉयड। आपका जो भी मतलब डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं आप। तो मैं यहाँ पे जो वो करंट एड्रेस डालूँगा और वो एड्रेस डाल के आगे प्रोसेस करूँगा। आप इसे सही से फिलअप कीजिए, ठीक। सैलरीड मैं जो मैंने सैलरी डाला है वो मैं आप डाल रहा हूँ, और ऑफिस एड्रेस भी जो है वो आ रहा है, तो मैं करंट रेसिडेंशियल एड्रेस डालूँगा ताकि आप इसमें कोई दिक्कत ना हो। मेरा जो बरेली सिटी आ चुका है तो मैं अपना जो गांव का एड्रेस है वही फिलअप करूँगा, ना कि मैं कोई और करने वाला हूँ।
और आपके लिए जो के वाई सी के लिए जो है वो यहीं पे आपको जो है वो जो एड्रेस डालेंगे वही आएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। मैंने फ़ोन किया तो मेरी के वाई सी मैं मणिनाथ पे रहता हूँ, तो वहाँ पे जो है वो बंदे ने के वाई सी कर दी, कोई दिक्कत नहीं है। और आपका जो कार्ड है वो यहीं पे डिलीवर्ड किया जाएगा अगर आपका कार्ड अप्रूवल हो जाता है। अगर आप एक बार अप्लाई कर चुके हैं कार्ड और रिजेक्ट हो गया है, के वाई सी तक नहीं पहुंचा है, तो आप वेट कर लीजिए और आप तभी अप्लाई कीजिए जब आपकी सात सौ पचास से ऊपर सिबिल हो और कोई भी डिफ़ॉल्ट ना किया हो, तभी आप अप्लाई करें, वरना आप अप्लाई ना करें, बिल्कुल ही अप्लाई ना करें। और आपको जो है ईज़िली मिल जाएगा। और आप अगर अमेज़ॉन खोलते हैं तो वहाँ पे आपको कई सारे नोटिफिकेशन देखने को मिलेंगे Amazon pay I C I credit card, तो हो सकता है आपको मिलने के चांसेस ज़्यादा रहे। मुझे कई बार नोटिफिकेशन और जब भी मैं ओपन करता था तो वो आता था। तो किस इस प्रकार से मैं जो है वो डिटेल्स फिलअप कर रहा हूँ और आप भी मतलब करिएगा पूरा सही से एड्रेस और कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही हमने नेक्स्ट किया तो फिर उसके बाद यहाँ पे ये के वाई सी के लिए शेड्यूल आ गया। तो यहाँ पे के वाई सी डॉक्यूमेंट्स मांगे जा रहे हैं, तो only Aadhaar card PAN card ही मेरा लिया गया। और हो सकता है आपसे I T R मांगा जाए, लेकिन अगर आपकी सिविल अच्छी होगी तो नहीं मांगा जाएगा। मैंने बंदे से कंफर्म भी किया, तो मैंने छः तारीख का के वाई सी शेड्यूल किया, लेकिन के वाई सी मेरा सत्ताईस तारीख में हुआ, काफ़ी लंबा, क्योंकि वो कोविड का बोल रहे थे। तो मैंने कहा चलो कोई नहीं, फ़िलहाल हो चुका है, अब बाकी वेटिंग में है। अगर कार्ड अप्रूवल हो जाएगा तो मैं वीडियो बनाऊंगा और आपको बताऊंगा। यहाँ पे मेरा एड्रेस आ रहा है और के वाई सी शेड्यूल के लिए आ रहा है और मैं प्लेस ऑर्डर कर देता हूँ। अगर मेरा कार्ड अप्रूवल हो जाता है तो मैं वीडियो बनाऊंगा। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आने पर डिसलाइक ज़रूर कर सकते हैं और हमें कमेंट के माध्यम से बताइए। धन्यवाद दोस्तों।
तो मेरी के वाई सी जो है वो डन हो चुकी है। मैंने बंदे से पूछा कि मतलब ये डिले क्यों किया गया, तो वो बोल रहे कोविड की वजह से जो है वो के वाई सी डिले हो गई। सत्ताईस तारीख में जो है वो के वाई सी डन हुई है और उसमें ओनली आधार कार्ड और पैन कार्ड लिया गया था। एक एक फ़ोटो स्टेट वो भी नहीं ली थी, वो भी उसका कॉपी करके जो है वो सिग्नेचर करके अपलोड कर दिया। बाकी वो जो कॉपी थी सॉफ्ट कॉपी वो मुझे रिटर्न कर दी गई। जो पैन कार्ड में वो सिग्नेचर कराए गए थे। मैंने पूछा सैलरी स्लिप का, तो बोले आपके एप्लीकेशन में सैलरी स्लिप का कोई ऑप्शन नहीं आ रहा था, only Aadhaar card PAN card पे ये आया है। फिर उसके नेक्स्ट डे जो है कार्ड कुछ इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि आपके जो कार्ड जो है उसकी समीक्षा की जा रही है और बहुत जल्दी आपका जो कार्ड है वो अप्रूवल हो जाएगा। और जैसे ही कार्ड अप्रूवल होगा तो मैं इस, इस चैनल पे आपको वीडियो बनाऊंगा और क्या क्या मेरा एक्सपीरियंस था वो भी एक डिटेल्स में वीडियो बना दूंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करिए, comment करिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो पसंद आने पर डिसलाइक कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।